हाई गाईज इट सेर्पन सो वेलकम टू माई चैनल तो अगर आप में चैनल पनाया है तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर लें चलो आज की करते हैं वीडियो स्टार्ट क्यूंकि मैं बहुत साथा एक्साइटीड हूं इसको स्टार्ट करने के लिए क्यूंकि मैं करने जा रही हूं आज canvas painting यह है मेरा canvas pad जिसके ओपर मैंने एक painting तो आरेड की हुई है दू चेक इट आउट इस वीडियो और माई चैनल तो जल्दी से आज हम सेकेंड वाली आज painting करने जा रहे हैं यहां पर मैं यूज करूंगे अपने acrylic paint का तो चलो start करें अपनी वीडियो without wasting any moment तो firstly मैं apply करूंगी masking tape and by the way यहां पर मैं करने जा रही हूं beach painting तो बहुत सब्सक्राइटीड इसको बनाने के लिए paint करने के लिए and वह भी canvas की उपर सो जल्दी से यहां पर मैं masking tape apply करती हूं so that कि हम partition कर ले sky and beach की सो जल्दी से हम start करेंगे white acrylic paint से and firstly मैं paint करूंगी sky को and उसको complete करने के बाद हम proceed करेंगे beach की और सो जल्दी से white color को मैं लगा लेती हूं so that कि हम lighter shades ले सके sky की so इसलिए यहां पर मैं white acrylic paint से start किया है painting करना and यहां पर मैं एक बनाने जा रही हूं बहुत ही प्यारा सा cell set theme so you stay tuned है न मेरे साथ इसको complete करेंगे and देखेंगे इसका final look क्योंकि यह beach painting बहुत ही प्यारी होने वाली है and बहुत ही सुन्दर होगी and जल्दी से इसको मैं करती हूं complete and firstly मैं lighter shades ले लेती हूं sky के and then उसके बाद हम add करेंगे clouds तो जल्दी से यहां मैं firstly sky complete करती हूं so sky हमने complete कर दिया है and अब बारी आ गई है add करने की clouds को so जल्दी से यहां पर मैं sunset वाले different colors के clouds add करूंगी and मुझे sunset का theme बहुत ही सुन्दर लगता है and जब भी मैं sunset देखती हूं and different clouds देखती हूं and वहां से मैंने inspiration लेकर आज यह clouds बनाए है and बहुत ही सुन्दर यह clouds होंगे so जल्दी से इनको मैं complete करती हूं and देखेंगे कि यह हमारे clouds कैसे बने हैं the sky हमारा complete हो गया है masking tape हमने remove कर दी है now it's time to color the beach so बहुत ही सुन्दर हमारा sky बना है and मुझे तो clouds ही बहुत सुन्दर लगे so जल्दी से अब मैं इस beach को complete करती हूं and देखती हैं इसका final look and आप भी मेरे साल stay tuned रहना इस painting को complete करेंगे and देखेंगे इसका final look that how our painting, beach painting on this canvas looks like so जल्दी से यहां पर मैं beach को complete करती है so जल्दी से यहां पर add करते हैं darker shades include हो जाने के बाद अब मैं paint करूंगी sand को and then उसके बाद हम add करेंगे detailings and तब जाकर हमारी painting अभी half complete होगी अभी main element हमें बनाना बागी है so आप stay tuned रहना मेरे साथ इस painting को fully complete करने के लिए so जल्दी से sand को complete करने के बाद हम move करेंगे towards the detailing so यहां पर मैं use कर रही हूँ white acrylic paint का so यहां पर मैं बना रही हूँ sea waves so जल्दी से पानी की लहरों को complete करते हैं and इन्हें देंगे थोड़ा सा realistic touch so जल्दी से मैं करती हूँ complete यह पानी की लहरे so यहां पर मैं use कर रही हूँ round tip brush and जिसकी help से यहां पर मैं थोड़ी सी detailing add कर रही हूँ realistic look दे रही हूँ sea waves में and जल्दी से इस process को complete करते हैं and then उसके बाद add करते हैं detailing in this sea क्योंकि अभी बहुत सारी detailing पाकी है and जितनी हम detailing add जाता करेंगे उतनी ही हमारी painting beautiful होती जाएगी तो यह बहुत easy process है and अगर आपने करना हो तो easily आप इस process को complete कर सकते हैं so जल्दी से यहां पर मैं distorted triangles बना रही हूँ sea waves बनाने के लिए and इसी form में हमें सारी यह लहरे बनानी होती है and जल्दी से यहां पर मैं shadows include करूंगी पानी की and जब भी लहरे आकर पीछे को जाती है तो फ़री सी shadows होती है so वह हो यहां पर मैं बना रही हूँ तो जल्दी से इसको complete करते है and then उसके बाद add करेंगे detailings and जल्दी से detailings add complete करने के बाद हम add करेंगे few more elements क्योंकि अभी main element तो बाकी है यहां पर मैं black acrylic paint का use करके यहां पर some shadows दे रही हूँ अब बारी आ गई है हमारे main element को include करने की and वह है coconut tree तो जल्दी से यहां पर मैं coconut tree बना देती हूँ क्योंकि हम mostly देखते हैं beaches पे बहुत सारे coconut trees होते हैं so जल्दी से हम coconut trees को complete करते हैं and include करेंगे धेर सारे पत्ते इस coconut tree के तो यह हमारी painting का last element है जो हमने बनाना था and then उसके बाद हम देखते हैं इसका final look तो जल्दी से मैं इस coconut tree को complete करती हूँ एड करती हूँ देख सारे detailing इस tree के उपर so that कि यह हमारा tree बहुत ही सुन्दर लगे और हमारी painting और भी beautiful हो जाए तो जल्दी से यहां पर मैं detailing एड कर देती हूँ and then उसके बाद हम include करेंगे some lights, some shadows and देखते हैं इसका final look तो यह हमारी painting almost complete होकर हो गई है ready and बस थोड़े से touch ups दे रही हूँ and then उसके बाद देखते हैं इसका final look तो यह हमारी painting हो गई है complete so this is the final look of this painting and do let me know in the comment section कि आपको यह मेरी painting कैसे लगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मेरी वीडियो शेयर करना and comment करना मत बूलना मिलती हूँ next वीडियो में till then take care bye bye